हेलो मेरे epik developers, पिछले video में हमने सीखा कि वाइल्ड कार्ड पीरियड क्या होता है। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो इधर आई बटन में शो हो जाएगी, देख लेना, तभी आपको ये वाली video का कंसेप्ट समझ आएगा, ठीक है। So match single character with multiple possibilities. You learn how to match literal patterns. Literal pattern मतलब कि एग्जैक्टली सेम पैटर्न हो गए, and wild card character dot, ठीक है। वाइल्ड कार्ड कैरेक्टर मतलब कि उसमें कोई भी वर्ड आ सकता है। These are the two extremes of regular expression. ये, ये दोनों जो है वो एक, दोनों ही एक एक्सट्रीम्स है, मतलब कि वो दोनों किसी एक स्केल के पूरे एंड में जाते हैं, या तो जैसे लिटरल इधर चले गया, एक्सप्रेशन पूरे एंड में, ठीक है। So where one find exact match, जहाँ पे एक क्या होता है एग्जैक्ट वही ढूंढता है जिसकी जरूरत हो, ठीक है, एक भी लेटर का आगे पीछे नहीं देखता है। और दूसरा क्या करता है, दूसरा मैच करता है कुछ भी, मतलब वहां पे बस एक दो वर्ड कैरेक्टर सेम होना चाहिए, बाकी सबको वो फाइंड कर देगा। There are option that are a balance between the two extreme, लेकिन ऐसे कुछ ऑप्शंस हैं जो कि इन दोनों को, इन दोनों एक्सट्रीम्स को बैलेंस करते हैं। You can search for a literal pattern with some flexibilities with character classes. हम लिटरल पैटर्न को कुछ फ्लेक्सिबिलिटीज के साथ सर्च कर सकते हैं कैरेक्टर क्लासेस का इस्तेमाल करते हुए। कैरेक्टर क्लासेस क्या होते हैं? Character classes allow you to define a group of character. Character class हमें एलो करते हैं कि हम कुछ ग्रुप ऑफ कैरेक्टर को ढूंढ सके। You wish to match by placing them inside a square bracket, जिनको हम, uh, जिनका इस, जिनका इस्तेमाल करना कहाँ, कहाँ होता है, स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर। For example you want to match bag, big and bug but not bog, ठीक है। हम बैग को फाइंड करना चाहते हैं, बिग को फाइंड करना चाहते हैं, बग को फाइंड करना चाहते हैं, बट बॉग को नहीं। You can create the regex, हम, लेकिन हम इस regex को कैसे क्रिएट कर सकते हैं? फॉरवर्ड स्लैश बी, अब स्क्वायर ब्रैकेट आ गया, ए आई यू, तीनों के बीच में क्या डिफरेंस था, ए आई यू, और, और फिर नेक्स्ट लेटर आ गया जी, फिर forward slash to do this, ठीक है। The word the A I U is the character class, ये जो ए आई यू है इन्हीं को हम कैरेक्टर क्लास बोलते हैं, जो कि स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर होते हैं। That will only match the character, ये सिर्फ कौन से कैरेक्टर मैच करने वाले, ए आई यू। फ्लेक्सिबिलिटी भी आ गई और लिटरली भी बना रहा, ठीक है। सो अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो अगर ये यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है सभी का, big, bag, bug, bog, so string में अब इसमें रिटर्न क्या करेगा सभी टेस्ट के लिए कि बिग आ जाएगा, बैग आ जाएगा, बग आ जाएगा, लेकिन जो तो चौथा टेस्ट होगा उसमें नल आएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें से नल क्यों आएगा, एक तरह से यहाँ पे पूछ रहा है कि, आ, कि अगर ए आई ओ यू वाले कोई भी करेक्टर है इसमें नहीं, तो डायरेक्टली इसने नल बोल दिया, ठीक है। और सीधे सी बात है, ये टेस्ट मेथड नहीं यूज कर रहे थे, टेस्ट मेथड यूज करते तो शायद यहाँ पे फॉल्स आ जाता, ठीक है। So use a character class, अब हमें कैरेक्टर क्लास का यूज करना है वॉवल्स का, जो कि ए ई आई ओ यू है यहाँ पे इस सेंटेंस में, इन your regex, इस regex में। और हमें क्या करना है, vowel regex to find all the vowels, हम जितने भी वॉवल्स है उसको फाइंड करना है इस क्यूट सैंपल स्ट्रिंग में, ठीक है। Be sure to match both upper class and lower class vowels, वो कैसे करते हैं, आई, आई फ्लैग का यूज करके, ठीक है। तो कैसे हम करेंगे, फ्लैग लगा लेंगे ए ई आई ओ यू, ठीक है, और ब्रैकेट में जी, तो जी नहीं आई सॉरी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, वॉवल regex लिखा हुआ है, डॉट मैच मेथड लगाएंगे, M A T C H match, और उसके अंदर क्या पास करेंगे हम, वॉवल regex. ओके रिजल्ट, यहाँ पे एक सेकंड, यहाँ पे कुछ गड़बड़ी हुई मेरे ख्याल से, यहाँ पे हमें करना था क्योट सैंपल को पास करना था ना, क्योंकि डॉट मैच मेथड हम उसी में लगाते हैं। सो यहाँ पे आएगा क्योट डॉट नहीं क्योट सैंपल, let's see अगर मेरा सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, डॉट मैच और वॉवल regex को हम कर देंगे उसके अंदर, और ये जो बाकी एक्स्ट्रा कोड है इसको हटा देंगे, बाय बाय, ठीक है। अब टेस्ट चेक कर लेते हैं सही है गलत है। Okay, you should find all 25 vowels. Okay, so A E I O U, अच्छा आई का भी यूज कर दिया था। So where is the difference, let's see अगर इसको अपोजिट करते हैं तो। ओके, ग्लोबल फ्लैग भी यूज करना था ना हमें, सो जी, ठीक है। ओके, अब टेस्ट चेक करते हैं, या सो अब टेस्ट पास हो गया। ग्लोबल जी किस लिए यूज किया था हमने, अगर आपको याद हो तो हमने पिछली वीडियो में किया था, मैं इस वीडियो में वो बताऊंगा नहीं, आपको कमेंट करके बताना होगा, ठीक है। अगर आपने जी वाली वीडियो देखी होगी कि जी फ्लैग का यूज कहाँ होता है तो आप कमेंट करके बताइए, ताकि मेरे को भी पता चले कि आप वीडियो देख रहे हैं नहीं, ठीक है। सो आई तो केस सेंसिटिव के लिए होगा, जी वाला आपने कमेंट करना है। नेक्स्ट वीडियो इधर शो हो जाएगी और Playlist के लिए इधर सकता है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।